सबसे पहले तो आपको, आपकी फैमिली को Eid की बहुत बहुत मुबारकबाद। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। बात को आगे बढ़ाऊं उससे पहले कुरान की इस वर्स को आप समझ लें। कुरान चैप्टर 3 वर्स 103 में कहा गया है, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो, मिलजुल कर और तफरके में ना पड़ो, यानी आपस में डिवाइड ना हो जाओ। आगे कहा गया है, याद करो अल्लाह का वो इनाम जो तुम पर हुआ जबकि तुम एक दूसरे के दुश्मन थे, तो अल्लाह ने तुम्हारे दिलों के अंदर उल्फत पैदा कर दी और तुम अल्लाह के फजलो करम से भाई भाई बन गए। आज आपने देखा होगा, बल्कि पूरी दुनिया देखती है कि आज के दिन मुसलमान Eid की नमाज के बाद एक दूसरे से गले मिलते हैं, उन्हें Eid की मुबारकबाद देते हैं, बड़े ही मोहब्बत से एक दूसरे से मिलते हैं। हालांकि ये Eid सिर्फ इसलिए नहीं आती कि आप इस दिन को सिर्फ सेलिब्रेट करें, बल्कि ये आपको एक मैसेज भी देती है, यूनाइट रहने का एक तरीका भी बताती है। और ऐसा नहीं है कि ये यूनिटी सिर्फ ईदगाह तक ही रहे, बल्कि ईदगाह के बाहर भी आप यूनाइट रहो। सबसे पहले तो आप अपने घर में एक रहो, अपनी सोसाइटी में यूनिटी स्टैब्लिश करो और लोगों की मदद के लिए एक हो जाओ। यहाँ तक कि पॉलिटिकल फील्ड में भी यूनिटी को प्रमोट करो और दिखा दो कि आप एक हो, जहां भी हो यूनाइट हो। और इसके लिए आपको एज it is नमाज के फॉर्मूले के हिसाब से ही, जहां इमाम की एक आवाज़ पर पीछे खड़ा हर एक इंसान एक टाइम पर एक साथ चीज़ों को फॉलो करता है, उसी तरह हर एक फील्ड में अपना एक इमाम बनाओ, एक लीडर पैदा करो। यूनिटी ही है जो आपकी हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती है। एक रहोगे तो ना कोई तोड़ सकता है और ना ही कोई सिर्फ इस्तेमाल कर सकता है। उम्मीद करते हैं बात आपको समझ में आई होगी। एक बार फिर से आप सबको Eid की बहुत बहुत मुबारकबाद।